Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed Entrance Exam के 2019 के Commerce के प्रीवियस पेपर की। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको एक, अ, आइडिया लग पाएगा कि 2019 में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए थे। स्टार्ट करते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, रोजनामचा कहलाता है। अब रोजनामचा क्या कहलाता है? स्मरणार्थ पुस्तक, सहायक पुस्तक, प्राथमिक पुस्तक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप सब जानते होंगे रोजनामचा यानी कि जर्नल एंट्रीज, ये क्या है? जर्नल जो हम प्रिपेयर करते हैं, बताइए। देखिए, रोजनामचा जो है वो हमारा प्राथमिक पुस्तक कहलाता है, क्योंकि जब भी हम, अ, लेन देनों का, अ, लेखा रखते हैं, अ, या उनको रिकॉर्ड करते हैं तो सबसे पहली, अ, प्रक्रिया जो होती है वो प्राथमिक पुस्तकों में उसको रिकॉर्ड करना होता है, जो कि रोजनामचा कहलाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। बैंक समाधान विवरण है रोकड़ बही का हिस्सा, पासबुक का हिस्सा, बैंक द्वारा बनाया गया विवरण, अ, और ग्राहक द्वारा बनाया गया विवरण। बहुत बार मैं ये क्वेश्चन आपको डिस्कस कर चुकी हूँ। बैंक समाधान विवरण बहुत पूछा जाता है, तो बताइए जल्दी से आंसर। देखिए यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, ये ग्राहक द्वारा बनाया जाता है, यानी कि जिस बैंक में, अ, किसी भी ग्राहक का अकाउंट है वो अपने अकाउंट का, अ, ये एक विवरण बनाता है कि कितना जमा हुआ है इसमें और कितना निकाला गया है। इसके बेसिस पर ये बैंक समाधान विवरण बनाया जाता है। ये एक तरह का विवरण होता है जो कि मुख्यतः पासबुक के शेष और रोकड़ बही के शेष को मिलान करने के लिए बनाया जाता है और ये ग्राहक द्वारा बनाया जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। बहुत, अ, 2019 का पेपर बहुत सिंपल था, बहुत इजी था। अगर आप इस तरह का पेपर अब आ जाता है तो आप पूरे के पूरे मार्क्स लेकर आएंगे, इतना मैं श्योरिटी से कह सकती हूँ, क्योंकि इतना आसान पेपर, एक भी क्वेश्चन इसमें ऐसा नहीं लगता कि, अ, हमें ऐसा लगे कि हाँ ये क्वेश्चन बहुत गलत है। अब तक तो जितना आया, क्वेश्चंस पूछे गए उसमें तो सारे क्वेश्चंस एकदम हलवा है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा दोहरा लेखा प्रणाली का योग नहीं है? रोकड़ बही, खाता बही, जर्नल या फिर बैंक समाधान विवरण। देखिए बात की जा रही है दोहरा लेखा प्रणाली की। अब आपने अकाउंटिंग पढ़ी है तो दोहरा लेखा प्रणाली हर जगह प्रयुक्त होती है, लेकिन कहाँ पर यूज नहीं होती वो है हमारा बैंक समाधान विवरण। तो ऑप्शन डी राइट है। बाकी सारे अकाउंट में हमारी दोहरा लेखा प्रणाली यानी डबल एंट्री सिस्टम को फॉलो किया जाता है, फिर वो रोकड़ बही हो, खाता बही हो या फिर जर्नल हो, इन सब में हम डबल एंट्री सिस्टम को फॉलो करते हैं। नेक्स्ट है चालू दायित्व है, देय विपत्र, लेनदार, अदत्त व्यय या फिर ये सभी। बताइए।
देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो देय विपत्र हमारा और लेनदार और अदत्त व्यय ये सारे हमारे चालू दायित्व के अंदर आते हैं, क्योंकि चालू दायित्व की जो अवधि होती है वो बारह माह की होती है और ये सभी देय विपत्र, लेनदार और अदत्त व्यय इन सब की अवधि भी बारह माह के अंदर होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी ये सभी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह व्यक्ति जिससे फर्म को लेना है वो क्या कहलाता है? देनदार, लेनदार, पूर्तिकर्ता या फिर इनमें से कोई नहीं। बहुत ही सिंपल है। देखिए वह व्यक्ति जिससे फर्म को लेना है, अब फर्म किससे लेगी, यानी कि फर्म देनदार से लेगी, लेना किससे है? देनदार से, यानी कि जो हमको देगा। लेनदार होता है जो हमसे लेगा, तो फर्म को लेना है तो देनदार से ही लेगा, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा देनदार राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी मूर्त संपत्ति नहीं है? ख्याति, फर्नीचर, स्टॉक, रोकड़। बताइए, मूर्त बतानी है यहाँ पर। मैं आपको मूर्त अमूर्त दोनों बहुत अच्छे से समझा चुकी हूँ, तो ये क्वेश्चन गलत मत करिएगा। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, ख्याति। ख्याति हमारी मूर्त संपत्ति नहीं है, बाकी फर्नीचर, स्टॉक, रोकड़ ये सब मूर्त संपत्ति हैं। मूर्त संपत्ति वो संपत्ति होती है जिनको हम टच कर सकते हैं, जिनको हम छू सकते हैं, देख सकते हैं। जैसे कि फर्नीचर को, स्टॉक को, रोकड़ को, इन सबको टच कर सकते हैं और देख भी सकते हैं। लेकिन ख्याति को हम देख नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं कि हमारा प्रोडक्ट अच्छे से सेल हो रहा है तो ये ख्याति की वजह से है, या फिर हमारे पास ज़्यादा कस्टमर आ रहे हैं, हमारा प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा है तो ये ख्याति की वजह से है, ठीक है, यानी कि गुडविल की वजह से है। तो ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट आइए, व्यक्तिगत खाते का क्रेडिट शेष होता है नगद शेष, प्राप्य राशि, अर्जित आय या फिर देय राशि। बताइए। देखिए व्यक्तिगत खाते के क्रेडिट शेष की बात करें तो क्रेडिट शेष का मतलब होता है हमें किसी राशि का भुगतान करना है, और डेबिट शेष का मतलब होता है हमें कोई भी राशि प्राप्त करनी है। तो भुगतान करना होता है तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा देय राशि, ठीक है। अब नेक्स्ट है, तलपट है एक खाता सहायक वही, एक सूची या फिर अंतिम खाता। बताइए।
देखिए आपने कई बार पढ़ा होगा ट्रायल बैलेंस जो होता है वो हमारे लिए एक तरह से क्या है, एक स्टेटमेंट है, यानी कि एक विवरण है, एक सूची है। ये खाता नहीं होता, ना ही कोई सहायक वही है और ना ही कोई अंतिम खाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो है सी राइट आंसर हो जाएगा, ये एक सूची है। नेक्स्ट है, औसत देय तिथि होती है। ऑप्शंस हैं चालू खाते की मध्य की तिथि, देनदारों एवं लेनदारों द्वारा निश्चित की गई तिथि, भुगतानों की औसत तिथि या फिर खाता बनाने की तिथि। तो देखिए यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है, जल्दी बताइए, पहले आप बताइए फिर मैं बताऊंगी इसका आंसर। राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी, भुगतानों की औसत तिथि कहलाती है हमारी औसत देय तिथि। ठीक है, अब नेक्स्ट आइए, निम्नलिखित में से आधारभूत लेखांकन समीकरण क्या है? संपत्ति इक्वल टू दायित्व प्लस पूंजी, दायित्व इक्वल टू संपत्ति प्लस पूंजी, पूंजी इक्वल टू संपत्ति प्लस दायित्व या फिर संपत्ति इक्वल टू दायित्व माइनस पूंजी। बताइए। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें लेखांकन समीकरण की, तो व्यवसाय की जितनी भी संपत्तियों का योग होता है वो दायित्व और पूंजी के बराबर, पूंजी के योग के बराबर होना चाहिए। आधारभूत ले यहाँ पे समीकरण की बात करें तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, संपत्ति इक्वल टू दायित्व प्लस पूंजी। ये हमारा लेखांकन का सही समीकरण है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, चेक के लेखांक रेखांकन के प्रकार कितने होते हैं? दो, तीन, चार या छह, बताइए। बहुत सिंपल है ये भी, थ्योरी में मैं सब कुछ करा चुकी हूँ, नहीं देखा है तो ये आपका फॉल्ट है, आपने क्यों नहीं देखी। आ, मैं ये सारी चीज़ें आपको करा चुकी हूँ। देखिए चेक के रेखांकन की बात करें तो यहाँ पे दो प्रकार के होते हैं, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अब दो कौन कौन से हैं, वो है साधारण रेखांकन और विशेष रेखांकन। देखिए दो तरह के होते हैं। साधारण में क्या होता है, दो तिरछी लाइन खींच दी जाती हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल ये हम हमारा चेक है, यहाँ पे दो तिरछी रेखाएं खींच दी जाती हैं, ये साधारण रेखांकन है। और विशेष होता है कि इसके अंदर बैंक का पर्टिकुलर नाम लिख दिया जाता है, तो उसी बैंक में वहां पर उसका पेमेंट होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके डेबिट तथा क्रेडिट दोनों शेष हो सकते हैं? केवल रोकड़ वही के रोकड़ खाने का, केवल रोकड़ वही के बैंक खाने का, रोकड़ एवं बैंक दोनों खानों का, या फिर ना तो रोकड़ ना ही बैंक खाने का। तो बताइए।
क्या होगा इसका राइट आंसर? देखिए राइट आंसर है ऑप्शन बी, रोकड़ बही के बैंक खाने का शेष डेबिट भी हो सकता है क्रेडिट भी, लेकिन रोकड़ बही की बात करें तो रोकड़ बही का शेष जो है वो हमेशा डेबिट ही होता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नस्तीकरण की सबसे कम स्थान घेरने वाली फाइल कौन सी है? तार फाइल, लटकती हुई फाइल, खड़ी फाइल या फिर बी और सी दोनों, बताइए। देखिए तार फाइल जो है वो सबसे कम स्थान घेरती है। इसमें क्या होता है, सिर्फ एक तार होता है जिसमें सारे डॉक्यूमेंट लगा दिए जाते हैं, जबकि लटकती हुई फाइल में भी ज़्यादा जगह चाहिए इसके अकॉर्डिंग खड़ी फाइल में भी। तो यहाँ पर जो आ, आ, बात करें तार फाइल सबसे ज़्यादा आसान होती है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए तार फाइल हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोल्डर फाइल कितने प्रकार की होती है? एक, दो, तीन और चार, बताइए। देखिए राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, फोल्डर जो होता है हमारा दो तरह के फोल्डर होते हैं, ठीक है। तो ये नोट कर लीजिए, इस तरह के छोटे-छोटे क्वेश्चंस जो है एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है, नस्तीकरण प्रणाली की आदर्शता निर्भर किस पे करती है? पूंजी पर, उत्पादन पर, निर्माण पर या फिर व्यापार के स्वरूप पर। देखिए यहाँ पर राइट आंसर है डी, व्यापार के स्वरूप पर। अगर व्यापार छोटा हुआ तो तार फाइलिंग भी अपना सकते हैं। बहुत सारे मेथड हैं जो छोटे बिजनेस में यानी कि छोटे व्यवसाय में यूज किए जाते हैं, और अगर बड़ा व्यवसाय है तो उसके अनुसार उनको बड़ा नस्तीकरण फाइलिंग सिस्टम वहाँ पे फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट है, संकेत कार्ड का प्रयोग किया जाता है कार्ड अनुक्रमणिका में, स्वरात्मक अनुक्रमणिका में, पत्र पुस्तक अनुक्रमणिका में या फिर श्रृंखला अनुक्रमणिका में, बताइए क्या होगा आंसर। देखिए नाम से ही पता पड़ रहा है संकेत कार्ड, संकेत कार्ड है तो यानी कि कार्ड यूज हुआ है तो ये कार्ड अनुक्रमणिका का ही पार्ट होगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है, खुली अनुक्रमणिका में एक साथ कितने कार्डों को देखा जा सकता है? अनेक, पाँच, दस या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अनेक। खुली अनुक्रमणिका में हम एक साथ अनेक कार्ड को देख सकते हैं क्योंकि वो खुली होती है तो वहाँ पे हम कोई भी कार्ड कभी भी देख सकते हैं, सारे कार्ड वहाँ पे विजिबल होते हैं। नेक्स्ट है, पत्र एवं प्रलेखों को शीघ्रता से खोजने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? नस्तीकरण, अनुक्रमणिका, प्रतिलिपिकरण या फिर इलेक्ट्रोस्टेट मशीन।
देखिए राइट आंसर है बी, अनुक्रमणिका। पत्र एवं प्रलेख को शीघ्रता से खोजने वाले उपकरण जो हैं वो अनुक्रमणिका कहलाते हैं। नेक्स्ट है, पत्र पुस्तक अनुक्रमणिका का प्रयोग होता है सहकारी समितियों में, बड़े व्यवसाय में, छोटे व्यवसाय में या फिर ये सभी। आंसर करिए। राइट आंसर है ऑप्शन सी, जो कि है छोटे व्यवसाय में। ठीक है, नेक्स्ट है, वाणिज्यिक बैंकों का मुख्य उद्देश्य क्या है? सेवाएं देना, लाभ अर्जन करना, लोगों का कल्याण करना या फिर ये सभी। बताइए क्या होगा आपके अकॉर्डिंग आंसर इसका। देखिए राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर, वाणिज्यिक बैंकों के मुख्य उद्देश्य की बात करें तो वो होता है यहाँ पे सेवाएं देना, लाभ अर्जन करना, लोगों का कल्याण करना, ये सभी हो सकते हैं। लेकिन एग्जाम में जो आंसर इसको माना गया है वो है बी, लाभ अर्जन करना। मुझे ये गलत लग रहा है, लाभ अर्जन करना नहीं होना चाहिए, सेवाएं देना भी होता है, लोगों का कल्याण करना भी होता है। आ, वैसे लाभ अर्जन करना एक तरह से सही हो भी सकता है, क्योंकि देखिए यहाँ पर अगर हम सहकारी बैंक की बात करते हैं तो सहकारी बैंक पूरी तरह वो सेवाओं पर डिपेंड होती है कि लोगों का कल्याण करना। तो ऑप्शन भी ठीक है, सही है, लाभ अर्जन करना, आप यही कर लीजिए। नेक्स्ट है, भारत का केंद्रीय बैंक क्या है? Central bank of India, reserve bank of India, Indian bank या फिर यूनियन बैंक। तो इसमें कुछ ज़्यादा समझने वाली बात नहीं है, ऑप्शन बी राइट आंसर है, reserve bank of India. Next है, फुटकर व्यापारी माल खरीदते हैं थोक व्यापारी से, ग्राहकों से, स्वयं उत्पादन करके या फिर उत्पादकों से। बताइए फुटकर व्यापारी कहाँ से माल खरीदते हैं? देखिए ऑप्शन ए राइट आंसर है, फुटकर व्यापारी जो होते हैं वो थोक व्यापारी से खरीदते हैं। ठीक है, क्योंकि इससे ऊपर की चैन थोक व्यापारी आता है और थोक व्यापारी के ऊपर जो चैन होती है वो होती है उत्पादक। नेक्स्ट है, साख नियंत्रण क्या है? साख का विस्तार, साख का संकुचन, मुद्रा पूर्ति का विस्तार तथा संकुचन या फिर उपरोक्त सभी। देखिए साख नियंत्रण से बात करें तो यहाँ पे मुद्रा पूर्ति का विस्तार करना और साथ ही साथ उसको संकुचित करके भी चलना भी साख नियंत्रण का कार्य है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट है, व्यापारिक बैंकों के पास निम्न में से कौन सा अधिकार नहीं है? जमा स्वीकार करना, ऋण देना, मुद्रा जारी करना या फिर मुद्रा पूर्ति का। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट है, मुद्रा जारी करना। ठीक है, नेक्स्ट है, एक आवश्यक वस्तु के लिए मांग की कीमत लोच होती है, शून्य, एक, एक से अधिक या फिर एक से कम। बताइए किस तरह की लोच होती है?
देखिए यहाँ पे जीरो आएगा यानी कि शून्य, क्योंकि आवश्यक वस्तु का प्राइस कितना भी बढ़ जाए वहां पर उसकी डिमांड उतनी ही बनी रहेगी क्योंकि वो आवश्यक है, ठीक है, उसका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, वो हमें परचेस करनी ही करनी है चाहे उसका प्राइस कितना भी इंक्रीज हो। तो इसलिए यहाँ पर उसकी जो लोच होती है वो शून्य होती है, ठीक है। सीमांत उपयोगिता घटेगी यदि उपभोग बढ़ेगा, उपभोग कम होगा, उपभोग स्थिर होगा या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए, सीमांत यानी कि मार्जिनल यूटिलिटी। देखिए जैसे जैसे हमारे मार्जिनल यूटिलिटी डिक्रीज होती है it means हमारा कंजम्पशन क्या है वो बढ़ रहा है। कंजम्पशन जितना बढ़ेगा उतनी हमारी मार्जिनल यूटिलिटी कम होती चली जाएगी, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर है, उपभोग बढ़ेगा। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र की कल्याण संबंधी परिभाषा किस अर्थशास्त्री ने दी है? Robbins, Adam Smith, Alfred Marshall या फिर J K Mehta. Right answer है सी, अल्फ्रेड मार्शल। अर्थशास्त्र की कल्याण संबंधी परिभाषा अल्फ्रेड मार्शल ने दी। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र का जनक किसे माना जाता है? Adam Smith, J K Mehta, professor Robinson या फिर प्रोफेसर मार्शल। बताइए। देखिए बहुत ही कॉमन है ये क्वेश्चन और अब एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। अर्थशास्त्र का जनक माना जाता है एडम स्मिथ को। ए ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट है। नेक्स्ट है, सामान्यतः मांग और आय में संबंध होता है ऋणात्मक, धनात्मक, गुणात्मक या फिर विपरीत। देखिए मांग और आय में जो संबंध होता है वो हमारा धनात्मक होता है यानी कि पॉजिटिव। ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट है, यदि मांग की कीमत लो शून्य है तो मांग रेखा होती है वाई अक्ष के समांतर, एक्स अक्ष के समांतर, ऊपर से नीचे गिरती हुई या फिर नीचे से ऊपर गिरती हुई। बताइए। देखिए अगर मांग की कीमत जो कीमत लोच जो है वो हमारी शून्य है तो वहां पे मांग रेखा होगी वो वाई अक्ष के समांतर जाएगी। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, नमक की मांग की लोच होती है अत्यधिक लोचदार, पूर्णतः लोचदार, इकाई लोचदार या फिर अत्यधिक बेलोचदार। बताइए। देखिए मांग की लोच जो होती है अत्यधिक लोचदार होती है नमक की मांग, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा हो जाएगा प्राइस तो यहाँ पे कंजम्पशन उसका कम हो जाएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पर एक तरह से क्या है, हम उसका दूसरा सब्स्टिट्यूट ढूंढेंगे नमक का, तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट है। नेक्स्ट है, किस विद्वान ने यह विचार दिया था कि उपयोगिता मापनीय है? हिक्स, पेरेटो, एलन या फिर मार्शल।
देखिए मार्शल ने कहा था कि उपयोगिता जो है वो मापनीय है, यानी उसको मापा जा सकता है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट है, लगान सिद्धांत के जन्मदाता थे रिकार्डो, एडम स्मिथ, मार्शल या फिर माल्थस। देखिए राइट आंसर है ए, रिकार्डो। जो लगान सिद्धांत है वो दिया था रिकार्डो ने। ये क्वेश्चंस बहुत अच्छे से कर लीजिएगा, यही क्वेश्चंस बहुत बार रिपीट होते हैं और एज इट इज क्वेश्चंस आते हैं, तो ये प्रीवियस पेपर पूरा का पूरा आप एज इट इज लर्न कर लीजिए, समझ लीजिए, जो भी आप कर सकते हैं कर लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चंस बहुत बार रिपीट होते हैं और एज इट इज यही क्वेश्चंस आए और आप नहीं कर पाए तो फिर बहुत अफसोस होगा। तो प्लीज़ थोड़ी सी और मेहनत कर लीजिए, दो महीने हैं अभी। नेक्स्ट है, श्रम की सेवा के बदले दिया गया मूल्य मजदूरी है, यह कथन किसका है? Professor Jeed, professor Marshall, professor Seligman या फिर प्रोफेसर बेनहम। देखिए श्रम की सेवा के बदले दिया गया मूल्य मजदूरी है, यह कथन दिया था प्रोफेसर मार्शल ने, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रम उत्पादन साधन है, यानी कि ये श्रम उत्पादन है वो किस तरह का साधन है? सक्रिय, निष्क्रिय, गतिशील या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए, श्रम उत्पादन जो है एक सक्रिय साधन है, ठीक है। नेक्स्ट है, मजदूरी किस उत्पादन के साधन का पुरस्कार है? श्रम का, लगान का, ए व बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए मजदूरी हमें कब मिलती है? जब हम श्रम करते हैं तो मजदूरी क्या है? हमारे श्रम का पुरस्कार है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, निम्न में से किसका पूंजी बाजार में क्रय विक्रय होता है? अंशों का, माल का, स्वर्ण का या फिर इनमें से कोई नहीं? बताइए। राइट आंसर है ए, अंशों का। जो पूंजी बाजार में क्रय विक्रय होता है वहां पे अंशों का क्रय विक्रय होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, पूंजी बाजार में परिवर्तित किया जा सकता है मुद्रा को प्रतिभूतियों में, प्रतिभूतियों को मुद्रा में, ए व बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए हम क्या कन्वर्ट कर सकते हैं पूंजी बाजार यानी कि कैपिटल मार्केट के अंदर। देखिए कैपिटल मार्केट में हम मुद्रा को प्रतिभूतियों में भी अपने परिवर्तित करा सकते हैं और जो प्रतिभूतियां होती हैं उसको मुद्रा में भी परिवर्तित करा सकते हैं। तो ये दोनों ही हमारे पास ऑप्शंस होते हैं, इसलिए ऑप्शन सी ए व बी दोनों हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूंजी बाजार के कार्य हैं। अब पूंजी बाजार के यहाँ पे क्या-क्या कार्य हैं? पूंजी प्रवाह करना, पूंजी की व्यवस्था करना, प्रतिभूतियों का हस्तांतरण करना या फिर उपरोक्त सभी। बताइए।
देखिए राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे उपरोक्त सभी, क्योंकि पूंजी व्यापार में बाजार के अंदर पूंजी का प्रभावी किया जाता है, यानी कि वहाँ पे जो हमारी कैपिटल होती है उसका मूवमेंट होता है, व्यवस्था भी की जाती है और प्रतिभूतियों का हस्तांतरण भी किया जाता है। जो कि अभी मैंने आपको बताया था, एक प्रतिभूति सेल की जाती है तो वही उस वही प्रतिभूति किसी और को बाद में कोई और परचेस कर लेता है, फिर उसको सेल तीसरे पर्सन को कर दिया जाता है, यानी हस्तांतरण होता रहता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूंजी बाजार के महत्व से संबंधित है क्या? औद्योगिक विकास में सहायक है ये, पूंजी निर्माण में वृद्धि है, और दोहरी भूमिका का संचालन होता है, या फिर उपरोक्त सभी। बताइए क्या होगा राइट आंसर। देखिए राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, पूंजी बाजार के महत्व से संबंधित है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, दीर्घकालीन वित्त प्राप्त करने के स्रोत हैं कौन-कौन से? ऋण पत्र, समतांश, विशिष्ट वित्तीय संस्थाएं या फिर ये सभी। बताइए। देखिए यहाँ पे दीर्घकालीन ऋण की बात की जा रही है, तो आपने पढ़ा होगा जब मैंने शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म आपको लोन के बारे में बताया था, तो वहाँ पे मैंने ये भी बताया था कि जो इनके सोर्सेज होते हैं लॉन्ग टर्म में, उसमें ऋण पत्र भी आते हैं, समतांश भी आते हैं और विशिष्ट वित्तीय संस्थाएं भी आती हैं जो कि दीर्घकालीन लोन प्रोवाइड करती हैं। ठीक है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी ये सभी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कुल उपयोगिता के अधिकतम होने पर सीमांत उपयोगिता हो जाती है कैसी? शून्य, धनात्मक, ऋणात्मक या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए। अगेन ये क्वेश्चन रिपीट है, 2020 में भी पूछा गया है। अगर आपने 2020 का पेपर भी देखा है तो आप इसका आंसर इजीली कर सकते हैं। मैंने आपको बताया था कि जो हमारी टोटल यूटिलिटी यानी कि कुल उपयोगिता है वो हमारी मैक्सिमम होगी कब? जब हमारी जो मार्जिनल यूटिलिटी, जिसको सीमांत उपयोगिता भी कहते हैं, वो शून्य हो जाएगी। तो इनका ये रिलेशन चलता है, अगर मार्जिनल यूटिलिटी जीरो है तो वहाँ पे टोटल यूटिलिटी हमारी कैसी होगी? मैक्सिमम होगी। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, शून्य। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो कंज्यूमर होता है उसको इस पॉइंट पर आके फुल सेटिस्फेक्शन मिलता है, इसीलिए यहाँ पर आ, हमारी जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो जीरो होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुल लागत इक्वल टू कुल स्थिर लागत प्लस, यानी कि कुल लागत किसके बराबर होगी जब हम कुल स्थिर लागत में वो जोड़ दें। बताइए वो कौन सी चीज है जिसमें हम कुल लागत स्थिर को जोड़ देंगे तो हमारी कुल लागत निकल कर आ जाएगी। कुल अवसर लागत, कुल वास्तविक लागत, कुल मौद्रिक लागत या फिर कुल परिवर्तनीय लागत। बताइए।
जल्दी आंसर करिए, क्या होगा इसका? देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, जो कि है हमारा कुल परिवर्तनीय लागत। नेक्स्ट है अल्फ्रेड मार्शल की पुस्तक का नाम क्या है? जब मैंने आपको वन लाइनर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए थे तो वहां पर ये क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया था। नहीं देखिए तो प्लीज एक बार देख लीजिए, वन लाइनर में वो सारे क्वेश्चंस मैंने कराए हैं जो कि आपके एग्जाम में फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं। और देखिए 2019 में भी आया है ये क्वेश्चन। वेल्थ ऑफ नेशन है, प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स है, इकोनॉमिक्स है या फिर अ गाइड टू इकोनॉमिक्स है, बताइए। अल्फ्रेड मार्शल की जो पुस्तक है उसको यहाँ पर अगर हम नाम की बात करें तो वो है हमारी principle of economics. Option B यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। विशेष रेखांकन के बीच में क्या लिखा जाता है? बैंक का नाम, व्यक्ति का नाम, स्थान का नाम या फिर भुगतान की जाने वाली राशि। बताइए। जब हम आ, कोई भी चेक है उसको यहाँ पे रेखांकित करते हैं तो वहां पर उस रेखाओं के बीच में क्या लिखा जाता है? ये मैंने अभी दो तीन दिन पहले ही आपके साथ डिस्कस किया है। अगर आप डेली क्लासेस देखते हैं तो आप इजीली इन सबका आंसर कर सकते हैं। देखिए इसके अंदर लिखा जाता है बैंक का नाम, तो ऑप्शन है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ लिखते हैं बैंक का, जैसे पंजाब एंड सिंध बैंक, इस तरह से नाम लिखते हैं हम, जिससे कि ये सिक्योर करने के लिए होता है पेमेंट की उसका मिसयूज ना हो, कहीं और पेमेंट ना हो, पर्टिकुलर उसी बैंक के अंदर उसका पेमेंट हो, इसीलिए यहाँ पर उसका नाम लिखा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, अब देखिए फिर से एक और क्वेश्चन आ गया रेखांकित चेक का। रेखांकित करने से चेक का भुगतान होता है केवल कहाँ होता है? बैंक की खिड़की पर, बैंक खाते के मार्फत, ग्राहक के घर पर या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए। देखिए हम रेखांकित करने का पर्पस ही यही होता है कि जो भी पेमेंट हो वो सिक्योर तरीके से हो, उसका गलत पेमेंट ना हो जाए, उसका अकाउंट खिड़की पर ना होकर बैंक के खाते पर होता है, जो भी उस कस्टमर का खाता है बैंक में उस खाते में होता है उसका पेमेंट, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट है अंकेक्षण कार्यक्रम में सम्मिलित हैं तलपट की जांच, विशेष बैंक विशेष की जांच, रोकड़ का सत्यापन या फिर ये सभी। बताइए। देखिए राइट आंसर हो जाएगा डी, जो कि है हमारा ये सभी, ये सारी ही जांच अंकेक्षण के अंदर होती हैं, जिसके बेसिस पर पूरा पता लगाया जाता है कि सही तरह से एंट्री हो रही है या नहीं, या फिर ट्रीटमेंट जहां भी होना था जिन बुक्स के अंदर उसका सही ट्रीटमेंट हुआ है या नहीं, और साथ में वाउचिंग भी चेक की जाती है उनके। ठीक है, नेक्स्ट है लागत अंकेक्षण किन के द्वारा करवाया जाता है? सरकार, औद्योगिक ट्रिब्यूनल, व्यावसायिक संघ या फिर ये सभी। लागत अंकेक्षण का मतलब यहाँ पे कॉस्ट अकाउंटिंग ऑडिटिंग से है। देखिए कॉस्ट ऑडिटिंग ऑडिटिंग कोई भी करा सकता है, या तो सरकार करा सकती है, औद्योगिक ट्रिब्यूनल है वो करा सकता है, व्यवसाय व्यापारिक संघ है वो करा सकता है, मतलब जिसको भी डाउट होता है वो करा सकता है। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट है। नेक्स्ट है अंकेक्षक है कर्मचारी, नियोक्ता, स्वतंत्र व्यक्ति या फिर लेखपाल। बताइए। यहाँ पे देखिए ऑप्शन सी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, स्वतंत्र व्यक्ति। ठीक है, अंकेक्षण किस तरह का होता है? स्वतंत्र व्यक्ति होता है, अपॉइंट हो कंपनी के द्वारा या फिर देखिए ऑडिटर्स बहुत तरीके से अपॉइंट किए जाते हैं, बहुत सारे होते हैं, जैसे कि विश, कोई विशेष काम के लिए किया जा रहा है या फिर कंपनी की तरफ से किया जा रहा है, शेयर होल्डर्स भी अपॉइंट करते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी अपॉइंट करते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में अलग-अलग लोग अपॉइंट करते हैं, लेकिन वो किसी के साथ बाउंड नहीं होता, वो किसी के दबाव में आके काम नहीं करता, वो स्वतंत्र होता है। कंपनी अपॉइंट करेगी तब भी वो कंपनी के दबाव में काम नहीं करेगा, लेकिन प्रैक्टिकली अगर हम देखें तो ऐसा नहीं होता है, दबाव उस पर होता है। लेकिन अगर हम यहाँ पे प्रिंसिपल बेस पे काम करें तो एक ऑडिटर कोई भी अपॉइंट करे वो किसी के दबाव में काम नहीं करना चाहिए, उसका ड्यूटी है सही चीज़ों का पता लगाना। अब उससे कंपनी को लॉस हो, शेयर होल्डर्स को लॉस हो, ये गलत, ये उसको नहीं देखना, उसे तो बस ट्रू इंफॉर्मेशन दिखानी है, ट्रू पिक्चर दिखानी है, जो भी वहाँ पे ट्रीटमेंट हो रहा है कंपनी के अंदर अकाउंट्स का, उसको वहाँ पे दिखाना है। उसे ये नहीं करना कि मुझे कंपनी ने अपॉइंट किया है, मेरी सैलरी पे फर्क पड़ेगा तो मुझे कंपनी को बचा के चलना है, इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। लेकिन प्रैक्टिकली आप देखें तो ऐसा नहीं होता है। कंपनी ऑडिटर से अपने जो भी अकाउंट्स हैं उनको मैनिपुलेट करा के शो करती है, जिससे कि कंपनी की बाहर इमेज गलत ना जाए, ठीक है, जो कि नहीं होना चाहिए ऐसा। इसलिए अंकेक्षण क्या होता है, हमेशा एक स्वतंत्र व्यक्ति होता है, उसको इसी तरह से काम अपना करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपनी के प्रथम अंकेक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा होती है, यानी कि फर्स्ट ऑडिटर जो होता है वो किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है, प्रबंध द्वारा, संचालक मंडल द्वारा, अंशधारियों द्वारा या फिर सरकार द्वारा। और क्वेश्चन को याद रखिए, प्रथम की बात की जा रही है। देखिए प्रथम जो होता है वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स यानी कि संचालक मंडल द्वारा अपॉइंट किया जाता है, और उसके बाद में जो अपॉइंट होते हैं वो होते हैं शेयर होल्डर्स के द्वारा, ठीक है। और अगर इंटरनल अपॉइंट कराना है तो वहाँ पे प्रबंध कर सकता है।
यहाँ पे प्रथम अंकेक्षक की नियुक्ति की बात की जा रही है तो ये जब कंपनी का रजिस्ट्रेशन जो पंजीयन होता है उसके तीस दिन के अंदर ये अपॉइंट हो जाने चाहिए, इसलिए यहाँ पे संचालक मंडल जो होते हैं वो अपॉइंट करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन भी यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा। तो ये था हमारा 2019 का पेपर। होप आपको यहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, किसी भी तरह का कोई भी डाउट नहीं होगा। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में बताइए। आप मुझे टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए टेलीग्राम ग्रुप की आईडी mycommerceinfo के नाम से ही है, वहाँ पे सर्च करेंगे दो ग्रुप मिलेंगे, दोनों ही हमारे हैं। तो आप एक है डिस्कशन के लिए और एक है जहाँ पर हम आपको पीडीएफ देते हैं और भी इम्पोर्टेंट चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। तो ये दोनों ज्वाइन कर लीजिए, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो बता सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स से शेयर कीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।